नमस्कार दोस्तों, आप सबको Mamta ki zindagi में प्यार और ममता भरी स्वागत है। मैं हूं ममता शंकरी। आज ये हमारा मंगलूर स्पेशल एक नाश्ते का ये बताना दिखा रही हूँ। ये Rice ball है, ये दिखा रही हूँ मैं, food vlog है ये। इसके लिए ये बॉइल्ड राइस इस्तेमाल करते हैं हम लोग। ये सिर्फ कर्नाटका में पूरा जगह में ये इस्तेमाल नहीं होता है, यूज़ नहीं होता है। ये दक्षिण कन्नड़ा डिस्ट्रिक्ट में होता है और केरला में ज़्यादा होता है। केरला राइस बोलते हैं, कोई कोई बॉइल्ड राइस बोलते हैं। ये क्या करते हैं ना, हमारे यहाँ जो धान उगाते हैं वो लोग धान को उबाल के बाद में चावल बनाते हैं। एक बार अच्छे से गरम, अच्छे से गरम पानी गरम करके उसमें धान डालते हैं, एक उबाल उबाल लेते हैं, उसके बाद निकाल के धूप में सुखाते हैं, बाद में चावल बनाते हैं, तो ऐसा वाला चावल बनता है। ये हमारा वाला, हमारे जगह में ही मिलता है इसे। यहाँ बेंगलुरु में मिलता है, इतना अच्छा क्वालिटी नहीं मिलता है। इसको भिगो के रखी थी मैं, इसको थोड़ा देर तक भिगोना पड़ता है क्योंकि वो भीग भीगता नहीं है जल्दी। वाइट राइस जल्दी भीगता है, ये नहीं, एक रात को भिगोएंगे तो सुबह तक भीग जाएगा। उसको पीसना है मिक्सी में, ये नहीं नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा पीसना है। उसको बाद में ये कढ़ाई में डाल के उसको गाढ़ा करना है। ये जो पीस लिया मैंने, थोड़ा सा पानी मिलाना है, पानी मिला के इसे नमक डाल के उसको गाढ़ा करना है। जब तक वो पानी सूख जाएगा ना तब तक करना होता है, गाढ़ा करना होता है। ऐसे करते करते वो गाढ़ा हो जाएगा। ये मंगलुरु साइड में ही ज़्यादा है, ये दक्षिण कन्नड़ा डिस्ट्रिक्ट में ही ये बनाते हैं। यहाँ बेंगलुरु साइड में बनाते हैं, वाइट राइस का बनाते हैं, कुछ और तरीके से बनता है। ये वाला चावल का हमें ही, हम ही बनाते हैं, हमारा खास स्पेशल है ये, मंगलुरु स्पेशल है। ये हमारे यहाँ सुबह नाश्ते के लिए बनाते हैं ये वाला चीज़ हमारे घर में। मैं भी यहाँ बनाती हूँ, मेरे घर में भी। देखिए ये गाढ़ा बनता गया थोड़ी देर के बाद, ज़्यादा देर नहीं लगती है इसको क्योंकि ज़्यादा पानी नहीं डालते हैं। तो ये सिम पे रख के बनाएंगे तो आराम से हो जाता है, मतलब ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसे गाढ़ा करना है, ये बॉल बनाने लायक हो जाएगा। देखिए पानी पूरा सूख गया, देखिए कितना गाढ़ा हो गया, ये बॉल बनाने लायक बन गया। देखिए राउंड बना सकते हैं ना, जैसे बॉल जैसे शेप बना सकते हैं हम। हमारे यहाँ कॉमन है ये, दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में ये, इसका हर घर में ये बनता है, हफ्ते में एक बार तो ये बनता ही है। बनाना आसान होता है थोड़ा, इसीलिए। ये देखिए ऐसे हाथ में नहीं लगना चाहिए, इतना करना चाहिए। देखिए हाथ में नहीं लग रहा है, नहीं तो कच्चा हो तो हाथ में लगेगा।
ये पानी पूरा सूख के वो थोड़ा सा पक गया। अभी बंद करके उसको स्टीम में उबालना, मतलब स्टीम में पकाना है, स्टीम भाप में पकाना है। ये कुकर रखी हूँ मैं, बड़ा कुकर। गांव में ना वो पकाने वाला एक होता है, स्टीम में पकाने वाला। मैं कुकर में पानी डाल के उसके ऊपर ये बाउल रखी हूँ, उसमें पानी डाल के। तो गांव में हो तो वो उसके लिए ही एक बर्तन होता है, इडली बनाने के लिए और ये बनाने के लिए सब एक होता है। मतलब वो भाप का ही मतलब स्टीम करने वाला ही स्टीमर जैसे एक होता है। मेरे पास वो नहीं है इसलिए मैं कुकर में कर रही हूँ। उसके ऊपर प्लेट रखी हूँ, वो प्लेट में ये इसको ऐसे बॉल बॉल बना के ऐसे बना के रखना है, वो पकेगा। ऐसे एक ही जैसे राउंड राउंड बना के वो साइड में स्टीम आ जाएगा ना, उसका साइड में गैप है वो प्लेट के साइड में, वो स्टीम आके उस स्टीम पे ये पकेगा। पूरा ऐसे राउंड राउंड करके बॉल करके बनाएंगे। इसको ऐसे भी खा सकते हैं, गरम गरम है तो बहुत टेस्टी लगता है। उसका एक वो बॉइल्ड राइस का टेस्ट कुछ मतलब थोड़ा चेंज है। सभी को मतलब यहाँ के लोगों को इतना अच्छा नहीं लगता, हमें यही आदत है, हम खाने में चावल भी उसी का बनाते हैं। अभी इसको देखिए, इसे ढक के स्टीम आने तक मतलब तेज़ आंच पे रख रही हूँ अभी अच्छे से स्टीम आने के लिए शुरू में, बाद में उसको स्लो कर देंगे। देखिए वो स्टीम आ गया अभी, देखिए अच्छे से स्टीम आ गया, हाथ रखने से पता चल रहा है। वेट नहीं डालना है, वेट डालने से अंदर पानी आ जाता है। इसको सिम पे डाल के मतलब छोटा आंच में डाल के फिफ्टीन मिनट्स पकाना है। देखिए फिफ्टीन मिनट्स में ऐसे पक गया। इसको निकालेंगे अभी प्लेट से। दो चम्मच के चम्मच को इस्तेमाल करके इसे प्लेट में निकालेंगे। ऐसे ही खा सकते हैं इसको, अचार के साथ खा सकते हैं या दही के साथ खा सकते हैं, सांभर चटनी ये सब करके खा सकते हैं। हम लोग शहद में भी खाते हैं, तो सब कुछ ऐसे भी खा सकते हैं, अच्छा लगता है। घी इसको बहुत टेस्ट लगता है, स्पेशल है इसके लिए घी बहुत अच्छा लगता है इसके साथ, घी के साथ खाना है। नहीं तो उसको मिलाना के एक उपकरी बोलते हैं हम लोग, नारियल के साथ मिला के भी करते हैं। अभी देखिए ये नारियल घिस के रखी हूँ मैं, उसमें थोड़ा सा नमक और इसमें मीठे के लिए गुड़ डालेंगे, मतलब मीठा तीखा दोनों रहेगा इसमें।
इसलिए वो गुड़ डाल लेती हूँ मैं। अच्छे से गुड़ को ऐसे घिस के डाल देंगे। इसमें चीनी नहीं डलता, मतलब चीनी नहीं डालते हैं, चीनी डालने से अच्छा नहीं लगता, गुड़ ही चाहिए। गुड़ ही डालने से अच्छा लगता है, चीनी डालने से अच्छा नहीं लगता है। कुछ कुछ चीज़ों में ना गुड़ ही इस्तेमाल होता है, कुछ कुछ चीज़ों में चीनी ही इस्तेमाल होता है मीठे के लिए। हमारा खाने में ना ज़्यादातर मीठापन रहता ही है, मिठास मतलब कुछ ना कुछ मीठापन होता ही है। नारियल भी गुड़ भी दोनों हमारे लिए चाहिए चाहिए होता है। अब इसमें तड़का लगाऊंगी। ये दो, एक लाल मिर्च है ना, उसको तोड़ के डाल दूंगी उसके ऊपर, और उड़द दाल, थोड़ा सा सरसों, सरसों डाल दूंगी, एक दो चम्मच, एक चम्मच काफ़ी है। और उसके, उसमें तेल डाल दूंगी। ते, तेल थोड़ा तीन चम्मच, दो तीन चम्मच तक चाहिए, अच्छे से चाहिए, इससे हो जाएगा। ये देखिए ऐसे इतना चाहिए तेल। लाल मिर्च, उड़द दाल और सरसों तीनों मिला के देखिए अभी इसको तड़का बनाऊंगी। आप देखे होंगे मैं हमेशा बर्तन रख के बाद में आग जलाती हूँ, मतलब गैस जलाती हूँ, तो इससे गैस बच जाता है थोड़ा सा। हर बार ऐसे करते करते बहुत ज़्यादा बच जाता है, किस लिए वेस्ट करना है ना। ये सही तरीका होता है। पहले गैस जला के बाद में बर्तन रखेंगे, बाद में वहाँ गैस जलाते रहता रखना, ये सब ख़राब होता है गैस। तो मेरे लिए ना मेरा ये गैस एक सिलेंडर तीन महीने तक आ जाता है। हम चार लोग हैं, ये कड़ी पत्ता डाली हूँ मैं तड़का ख़त्म होते ही। हम चार लोग हैं घर में, पूरा खाना इसे बनाते हैं, पूरा गैस पे ही खाना खाना बनता है, फिर भी तीन महीना आ जाता है मुझे गैस। इसको नारियल के साथ मिलाना है, फिर अच्छे से इसको मिलाना है नारियल के साथ ये तड़का को, तड़के को। वो गरम है, हाथ में थोड़ा गरम लग रहा है, इसीलिए थोड़ा धीरे से करना पड़ता है। थोड़ा ठंडा होने तक रख सकते हैं, लेकिन टाइम लगता है ना, इसीलिए। तीखा चाहिए तो ये मिर्ची को ऐसे चूर करना है, चूर करेंगे तो वो तीखा अच्छे से हो जाएगा, तीखा बन जाएगा वो। अभी ये Rice ball है ना, उंडे बोलते हैं हम लोग, उसको चूर चूर करके इसके साथ मिलाना है, ये नारियल के साथ ऐसे सब इसको ऐसे मिलाते जाना है। अब तो अच्छा टेस्टी हो जाता है ये।
ये अच्छे से मिलने के बाद खाने के लिए तैयार है। अभी खा सकते हैं हम स्पून के साथ अच्छे से डाल के। ये एक टेस्टी एक नाश्ता हो जाता है सुबह के लिए, एक वैरायटी बन जाएगा, आपको भी अच्छा लगेगा। बना के देख लीजिए, आपका यहाँ ये चावल मिलता है तो। ये हमारा एक नाश्ता का एक वैरायटी है, हर घर में ये बनता ही है। तो ये मंगलुरु स्पेशल है, सभी जगह नहीं बनता है ये। तो अगले वीडियो में और एक स्पेशल दिखाऊंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।